श्रद्धा मूर्ति देवियों, सदगुरु कबीर ने एक रमैनी में कहा है, अब कहु राम नाम अविनाशी, हरि छोड़ी जीरा कतहु न जासी। जहाँ जाहु तहाँ होहु पतंगा, अब जनि जरहु समुझ विष संगा। राम नाम लव लाज सुलीन्हा, भृंगी कीट समुझ मन दीन्हा। भव अस गरुआ दुख के भारी, करुजिय जतन देखु बिचारी। मन की बात है लहरी विकारा, ते नहीं सूझे वार न पारा। अब कहु राम नाम अविनाशी। कुछ लोग एक जगह बैठे हुए थे, आपस में चर्चा कर रहे थे, यहाँ वहाँ की बातों की, बेमतलब बातों की, जिनका जीवन से कोई संबंध नहीं। जो बातें <coughs> मन को खराब करने वाली, रागद्वेषपूर्ण, प्रपंचपूर्ण, तो जो लोग ऐसी बातें कर रहे थे और आपस में विवाद भी कर रहे थे, तो वहाँ सदगुरु कबीर पहुँच गए और उन्होंने लोगों से कहा, भाई ये राग द्वेष की बातें, निंदा बुराई चुगली की बातें, प्रपंचपूर्ण बातें, जिनको सुन करके मन विकारी बने, चंचल बने, गंदा बने, ऐसी बातें न करो। तो लोगों ने पूछा, साहब आखिर क्या बात कहें, हम लोग चुप बैठकर तो रह नहीं सकते, कुछ तो कहना पड़ेगा। साहब बोले, ठीक है कहो, लेकिन अब कहो राम नाम अविनाशी, अब अविनाशी राम का नाम कहो। पूरी दुनिया में मनुष्य को ही वाणी की शक्ति मिली है। <clears throat> मनुष्य के अतिरिक्त अन्य कोई प्राणी अपनी भावनाओं को, अपने विचारों को शब्दों के माध्यम से प्रकट नहीं कर सकता है। हम अपने अंदर के सुख को, दुख को, भावनाओं को, विचार को शब्दों के माध्यम से दूसरों को बताते हैं। दूसरे की भावनाओं को, उनके विचारों को, उनके शब्दों के माध्यम से सुनते हैं, समझते हैं। आदमी के पास वाणी नहीं होती तो आदमी भी जानवर जैसा ही होता। आदमी को जानवर से अलग करने वाली कोई शक्ति है तो दो शक्ति है, एक वाणी की शक्ति और एक मन की शक्ति। जानवरों के पास वाणी तो है ही नहीं, बस कुछ आवाज कर लेते हैं और उनमें मन का विकास भी नहीं, वो बहुत गहराई से बड़ी दूर तक चिंतन नहीं कर पाते। मन का पूरा विकास मनुष्य शरीर में ही हुआ है। वाणी और मन के कारण ही आदमी आदमी है, अन्यथा आदमी भी जानवर जैसा होता। लेकिन इस वाणी और मन के कारण आदमी इतना दुखी है, इतना दुखी है कि उतना दुखी दुनिया में कोई प्राणी नहीं है। आदमी ने अपनी वाणी को भी चंचल बना रखा है और मन को भी चंचल बना रखा है। और यह हकीकत है, जिस आदमी की वाणी चंचल होगी, जिस आदमी का अपनी वाणी पर काबू नहीं होगा, संयम नहीं होगा, उस आदमी का अपने मन पर भी काबू नहीं होगा, संयम नहीं होगा, उसका मन भी चंचल होगा। और जिस आदमी का मन चंचल है, उस आदमी की वाणी चंचल होगी। वाणी चंचल होने से मन चंचल होता है, मन चंचल होने से वाणी चंचल होती है। हर आदमी की शिकायत है कि मेरा मन बहुत चंचल है, रुकता ही नहीं है, बड़ी परेशानी है, ध्यान में नहीं लगता मन। हर आदमी की शिकायत। मन को रोकना चाहते हो, शांत रखना चाहते हो, तो मन को भूल जाओ, पहले वाणी पर संयम करो।
वाणी को काबू में करो और वाणी में जब संयम हो जाएगा, तब मन पर संयम करना, मन की चंचलता को दूर करना बहुत सरल हो जाएगा। वाणी का संयम क्या है? उचित समय पर उचित बात उचित ढंग से कहना और उतना ही कहना जितने से काम बन जाए, यह वाणी का संयम है। इसको दूसरे ढंग से कहें तो ऐसी कोई बात न कहना जो दूसरों को चुभने वाली हो, दूसरों का अपमान करने वाली हो, यह वाणी का संयम है। लेकिन हम इस पर कोई ध्यान नहीं देते। गलत बात तो बोलता ही है आदमी, कटु बात तो बोलता ही है, ऐसी ऐसी बातें भी बोलता है जिसे सुन करके दूसरे आदमी का मन विकारी होता है। गाली की बात, निंदा की बात, ईर्ष्या की बात, चुगली की बात, बुराई की बात, क्या फायदा इससे? अपना मन खराब, दूसरे का मन खराब। प्राणी तो जिभ्या डिगा छिन छिन बोल कुबोल। साहब कहते हैं मनुष्य की ने अपनी जीहा को डिगा रखा है, छन छन कुबोल बोलता रहता है, जो नहीं बोलना चाहिए ऐसी बातें बोलता रह जाता है। स्वाभाविक है मन चंचल होगा। मन भटकता है वाणी का आधार लेकर, शब्दों का आधार लेकर। भटकने का अर्थ क्या है? मन चंचल है, इसका अर्थ क्या है? कोई ऐसा तो है नहीं कि मन अभी यहाँ बैठा है, अभी सड़क पर चला गया, अभी भोजनालय में चला गया, अभी अलग हो गया, कोई बंदर जैसे कूद फान तो नहीं करता है मन। मन की चंचलता का अर्थ क्या है? जिस समय जो बात नहीं सोचना चाहिए उस समय वह बात सोचना मन की चंचलता है। अभी आप यहाँ बैठे हैं, सत्संग चर्चा चल रही है, सत्संग का लाभ कैसे मिलेगा? लाभ तब मिलेगा जब हम अपने मन को बटोर करके वक्ता जो कह रहा है उसी में एकाग्र करें। लेकिन ऐसा न करके यहाँ बैठे बैठे सोच रहे हैं, पता नहीं लड़का दुकान खोला होगा कि नहीं खोला होगा, बहू ने कोई काम तो नहीं बिगाड़ दिया होगा। तो अभी उसके सोचने की आवश्यकता क्या है? अभी यहाँ बैठ करके अब जितना सोच लो, पता नहीं लड़का दुकान खोला कि नहीं खोला होगा, साढ़े चार से ज़्यादा हो गया है, दुकान खोलने में बहुत देरी हो रही है, अब तक उसे दुकान खोल लेना चाहिए। तो आपके विचार को, आपके बात को लड़का सुन नहीं पाएगा, यहाँ से दुकान नहीं खोल लेगा, यहाँ से। होगा क्या? आपके ऐसा सोचने से लड़का तो दुकान खोलेगा नहीं, और जिस सत्संग सुनने के लिए आए हैं वो सत्संग आप सुन नहीं पाओगे। इधर से भी गए, उधर से भी गए। तो जिस समय जो बात नहीं सोचना चाहिए, जिसकी आवश्यकता जिस समय नहीं है, उस समय वह बात सोचना मन की चंचलता है। एक समय में एक बात सोचो, एक समय में एक काम करो, मन की चंचलता दूर हो जाएगी। बिना मतलब की बात सोचने से क्या फायदा? तो वाणी पर संयम, कटु न बोलें, अश्लील न बोलें, गाली की बात न बोलें, कड़वा न बोलें, दूसरे को दुख मिले ऐसी बात न बोले, दूसरे का अपमान हो ऐसी बात न बोलें। जब वाणी पर संयम कर लेंगे तो मन पर संयम करना, मन को रोकना बड़ा सरल हो जाएगा। वाणी पर संयम न होने के कारण घर घर में कलह, विवाद का कारण क्या है? अनेक कारण हो सकते हैं, लेकिन मुख्य कारण है गलत शब्दों का प्रयोग। शब्दों को संभाल करके तो देखें, घर में पिता पुत्र के बीच, भाई भाई के बीच, सास बहू के बीच या अन्य और जो है उनके बीच जो कला है, विवाद है, उसमें से पचास प्रतिशत से ज़्यादा अपने आप शांत हो जाएगा। सदगुरु कहते हैं यहाँ पर, अब कहु राम नाम अविनाशी। ऐ लोगों, अब अविनाशी राम का नाम कहो। तो क्या सदगुरु कबीर यहाँ पर राम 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 जपने को कह रहे हैं? उनका यहाँ भाव राम राम जपने का नहीं है। कबीर साहब किसी भी नाम को जपने को नहीं कहते। वे तो यहाँ तक कहते हैं, राम ही राम पुकारते जिभ्या परिगौरोस। राम राम पुकारते पुकारते इनकी जीवा में घट्ठे पड़ गए, फायदा कुछ नहीं हुआ। और राम के कहे जगत गति पावे खाड़ कहे मुख मीठा। राम राम कहने से यदि संसार से मुक्ति मिलती है तो शकर शकर कहने से मुख मीठा हो जाना चाहिए। और शकर शकर कहने से मुख मीठा नहीं होता। भोजन भोजन कहने से भूख दूर नहीं होती, पेट नहीं भरता। पानी पानी कहने से प्यास नहीं बुझती। आग आग कहने से पैर गर्म नहीं होते। तो केवल राम राम कहने से पाप भी नहीं कटेगा, मुक्ति भी नहीं मिलेगी। तो साहब क्यों कहते हैं, अब कहो राम नाम अविनाशी। सदगुरु कबीर जिस राम का नाम कह, कहते हैं, वह राम कोई व्यक्ति विशेष राम नहीं है, किंतु उनका राम घट घट निवास करने वाला आत्मा राम है। प्रत्येक घट में जो बैठा हुआ है उसे जीव कहो, चेतन कहो, आत्मा राम कहो, उसी को खुदा कह लो, उसी को गाड कह लो, उसी को ब्रह्म कह लो, उसी को ईश्वर परमात्मा कह लो, वो आपकी मर्जी। शब्दों में अटकने की आवश्यकता नहीं है। मूल बात को पकड़ें। कोई ये कहे, भाई बिना पानी पिए तो जीवन चल नहीं सकता, पानी तो पीना पड़ेगा, लेकिन मैं मैं वाटर से घृणा करता हूं। तो मतलब क्या होता है? वाटर और पानी में अर्थ क्या? भाषा का अंतर है बस। ऐसे ही कोई जीव कहता है, कोई चेतन कहता है, कोई आत्मा कहता है, कोई ब्रह्म कहता है, कोई राम कहता है, कहने दो, विवाद क्यों करे इसमें? तो सदगुरु कबीर का राम कहीं बाहर नहीं है, लोक लोकांतर में नहीं है, घट घट में है। प्रत्येक घट में निवास कर रहा है, प्रत्येक घट में रमन कर रहा है, इसलिए उसका नाम राम है। रमे निरंतर आत्मा, सब घट आठों याम, याही से संतन धरा राम तासु का नाम। ये आत्मा, ये जीव, ये चेतन सभी घटों में निरंतर आठों याम रमन करता रहता है। इस रमन करने के कारण इस आत्मा का राम संतों ने रखा है राम। तो अब कहो राम नाम अविनाशी, अविनाशी राम का नाम कहो। अर्थ है बाह्य चिंतन करना छोड़कर आत्मचिंतन करो, आत्मसिमरन करो, अपने आत्मा में मन को लगाओ। वैसे कोई भी नाम हो, राम का नाम, खुदा का नाम, ब्रह्म का नाम, ओम का नाम, सतनाम या अन्य और कोई नाम, कोई आदमी जपता है भावनापूर्वक तो उससे मन में सात्विक भावना आती है, मन में प्रसन्नता आती है। लेकिन खाली दोहराते रहने दोहराते रहने से फर्क कुछ नहीं पड़ेगा। वैसे दोहराना भी एकदम गलत नहीं है। एक आदमी बैठ करके प्रपंच की वार्ता का बात कर रहा है, निंदा चुगली बुराई की बात कर रहा है, उससे अच्छा तो राम राम कहना है। अपना मन नहीं बिगाड़ रहा है, दूसरे का मन नहीं बिगाड़ रहा है, एक अच्छा आदर्श उपस्थित कर रहा है। प्रपंच की बात कहने की अपेक्षा किसी नाम का जप करना, किसी नाम को दोहराना बहुत बढ़िया है। लेकिन समझ लें कि यही हम नाम को दोहरा रहे हैं, इतने मात्र से हमारी मुक्ति गति हो जाएगी, ये भूल है। ये तो प्रारंभिक सीढ़ी है, जैसे छोटे बच्चे को कह दिया जाता है क माने कबूतर, बच्चा का है उसे समझता नहीं है, कबूतर को देखता है, चित्र बना रहता है वहां पर पाठ्य पुस्तक में, तो चित्र देख करके बच्चे का मन वहां लगता है। खाली ऐसे लिख दो क ख ग घ ङ कह करके, तो बच्चे का मन वहां लगेगा नहीं। चित्र को देखता है बच्चा, कबूतर है, खरगोश है, और है, तो चित्र में मन लगता है। अध्यापक कहता है क माने कबूतर, तो सोचता है कि हाँ ये ऐसा जहां है वहां पर ये चिन्ह का है। लेकिन कब तक वो बच्चा बच्चा कब तक बना रहेगा? फिर कबूतर को छोड़ देना पड़ेगा, आगे बढ़ना पड़ेगा। ऐसे ही धर्म के क्षेत्र में, परमार्थ के क्षेत्र में लोगों को लगाने के लिए कह दिया गया कि भाई अमुक नाम का जप करो, अमुक मंत्र का जप करो, कुछ तो आदमी का मन रुके, कुछ तो आदमी शांत होकर के एक जगह स्थिर होकर के बैठे। तो आदमी को एक जगह स्थिर होकर बैठाने के लिए मन को बाहरी जो प्रवृत्ति है, विकारी चिंतन, वासनात्मक चिंतन, संसारी चिंतन, उससे हटा करके सन्मार्ग में लगाने के लिए महापुरुषों ने कहा था कि अमुक नाम का जप करो। अलग अलग मत पंथ संप्रदाय में अलग अलग नाम है, जिसकी जो भावना होती है उसको उस नाम के जपने में आनंद आता है, प्रसन्नता होती है, मन वहाँ रुकता है। कोई भी नाम छोटा बड़ा नहीं होता है। वैसे सांप्रदायिकता तो यही है, सब लोग कहते हैं हमारा नाम बड़ा, हमारा नाम बड़ा, हमारा नाम बड़ा, हमारा मंत्र बड़ा, हमारा मंत्र बड़ा। सब लोगों ने अपने अपने मन को, अपने अपने नाम को, अपने अपने मंत्र को बना लिया है एटम बम। दूसरे का क्या है? वो तो एक छोटी सी मिट्टी का ढेला के समान है। राम उपासक को राम का नाम जपने में आनंद आएगा, प्रसन्नता होगी। लेकिन कट्टर कृष्ण भक्त राम का नाम नहीं जप सकता है। राम नाम जप में उसका मन लगेगा नहीं, उसमें आनंद आएगा नहीं, वो तो कृष्ण नाम में उसका मन लगेगा, उसमें आनंद आएगा। लेकिन कट्टर शैव, उसे न राम नाम में आनंद आएगा, न कृष्ण नाम में आनंद आएगा, उसे शिव नाम में आनंद आएगा। और मुसलमान को न राम नाम में, न कृष्ण नाम में, न शिव नाम में, न विष्णु नाम में, किसी में नहीं। अल्लाह नाम में, अल्लाह अकबर, अल्लाह खुदा के नाम में उसे आनंद आएगा। ईसाई को ईसाई नाम में आनंद आएगा। जिसकी जहाँ भावना है उसको उस नाम में आनंद आता है, वहाँ उसका मन उसे स्वीकारता है। इसलिए कोई भी नाम न छोटा है न बड़ा है, सब बराबर है। जिसके मन में जिसके लिए भावना हो वो उसका जप कर सकता है, उसे मन में एकाग्रता आएगी, लेकिन पूरी आत्म शांति की प्राप्ति नहीं होगी, उसे आत्मबोध नहीं होगा। नाम जिसका है उस तत्व को समझना पड़ेगा। पानी पानी कहते रहने से पानी का बोध नहीं होगा, पानी देखना पड़ेगा, पीना पड़ेगा। ऐसे जो नाम, जितने भी नाम हैं, वो नाम किसके लिए कहा जा रहा है, वो तत्व क्या है? वह तत्व चाहे अल्लाह राम नाम हो, चाहे खुदा नाम हो, चाहे गाड नाम हो, चाहे राम नाम हो, चाहे सत नाम हो, चाहे अन्य नाम हो, ये सब के सब नाम एक चेतन तत्व के लिए है। राम चेतन है, राम खुदा शक्ति शिव एक एक कह दो का ही नहीं हो रहा, साहब ने कहा है। राम जड़ है कि चेतन? चेतन। खुदा जड़ है कि चेतन? वो भी चेतन। शिव वो भी चेतन। शक्ति वो भी चेतन। गाड वो भी चेतन। ब्रह्म वो भी चेतन।
तो राम, शिव, ब्रह्म, खुदा, गाड, अल्लाह, सब में तो चेतना, चेतन तो बराबर है ना। तो जिस वो जितने भी नाम हैं सब उसी चेतन तत्व के लिए हैं। उस चेतन तत्व को समझो, उसके स्मरण करो। तो अब कहु राम नाम अविनाशी। सदगुरु कबीर कहते हैं, दुनियावी चिंतन छोड़ करके, रागद्वेषपूर्ण बातें कहना छोड़ करके अब आत्मस्मरण करो, आत्मचिंतन करो। ये आत्मस्मरण, आत्मचिंतन, इसी से ही आत्मबोध होगा, आत्मज्ञान होगा। हरि छोड़ी जीरा कतहु न जाती। साहब कहते हैं, हरि को छोड़कर ऐ जीवों, हरि को छोड़कर कहीं मत जाओ। हरि में ही रहो, हरि में ही रुको, हरि की शरण ही पकड़ो। कौन है हरि वो? कबीर साहब जिस हरि की बात करते वो हरि कौन? हरि शब्द सुनते ही हमारे मन में विष्णु का चित्र उभर आता है या अलग किसी अलौकिक शक्ति का चित्र उभर आता है। अनेक अर्थ हैं हरि के। सदगुरु कबीर ने हरि का निषेधात्मक भी वर्णन किया है और सकारात्मक भी वर्णन किया है। पूरा काल में हरि का विष्णु अर्थ भारतीय परंपरा में प्रचलित नहीं था। भारत ही नहीं, दुनिया की जो प्राचीनतम पुस्तक है ऋग्वेद, उसमें भी जगह जगह हरि शब्द आया है। लेकिन ऋग्वेद में हरि शब्द कहीं भी विष्णु के अर्थ में या आत्मा के अर्थ में या परमात्मा के अर्थ में प्रयुक्त नहीं हुआ है। ऋग्वेद में सर्वत्र हरि शब्द का प्रयोग घोड़ा के लिए हुए है। हरि का अर्थ है घोड़ा, अश्व। और वो जो अश्व है कौन क्या है? सूर्य की किरणें। कहते हैं ना कि सूर्य सात घोड़ों रथ पर चलता है, लाक्षणिक कथन है। सूर्य के किरणों में सात रंग का प्रकाश है, सात रंगे हैं उसमें। उन्हीं को ऋग्वेद की भाषा में अश्व कहा गया है, सूर्य की किरणों को। वाल्मीकि रामायण में हरि का अर्थ है वानर। बाली को, सुग्रीव को, हनुमान को हरिश्वर कहा गया है। कहीं भी वाल्मीकि रामायण में हरि शब्द का अर्थ आत्मा परमात्मा के लिए नहीं है।
ये तो बहुत पीछे गुप्त काल में आकर के हरि शब्द का अर्थ आत्मा परमात्मा परक हुआ है। और उसमें भी इतिहासज्ञ बताते हैं, जब हमारे देश के ऋषियों का संपर्क ईरानियों से हुआ तब उनके संपर्क से आया कि ईरानियों का जो देवता है वो है अहुरमजदा, अहुरमजद। उसको संस्कृत पंडितों ने कहा हरिमेधस, हरमुज, फिर हरि, हरमुज से हरिमेधस, धीरे धीरे मेधस शब्द अलग हो गया, हरि रह गया। और फिर गुप्त काल में आकर के हरि का अर्थ परमात्मा विष्णु परक हुआ, लेकिन विष्णु परमात्मा अलग है, तो आत्मज्ञानियों ने हरि का अर्थ आत्मा लिया। शब्द यात्रा करता है और यात्रा करने के साथ साथ शब्द का अर्थ बदलता चला जाता है। सदगुरु कबीर के जमाने में हरि भजन खूब चल रहा था, राम भजन भी चल रहा था, हरि भजन भी चल रहा था। तो सदगुरु कबीर ने राम शब्द का भी प्रयोग किया, हरि शब्द का भी प्रयोग किया, लेकिन अलग अलग अर्थों में। कहीं राम का खंडन है, कहीं राम का मंडन है, कहीं हरि का खंडन है, कहीं हरि का मंडन है। बीजक में सदगुरु कबीर ने हरि राम इनका किस अर्थ में प्रयोग किया है, आप इस देखना चाहें तो एक पुस्तक बुक स्टॉल में मिलेगी, कबीर बीजक के रत्न, आप उसको देखें। अनेक जो विषय हैं उसमें लगभग बीस विषय को छांट कर रखा गया है। जीव के बारे में जीव शब्द का प्रयोग साहब ने किया है, लगभग छियानवे बार किया है पूरे बीजक में। वेद शब्द का प्रयोग हुआ है, वेद शब्द बावन बार आया है बीजक में। राम शब्द करीब करीब दो सौ सत्तर बार प्रयोग किया है साहब ने। तो जीव, हरि, राम, इनके बारे में सदगुरु कबीर क्या कहते हैं? ब्राह्मण पंडितों के बारे में साहब ने क्या कहा है, खंडन किया है कि मंडन किया है? नारी के बारे में साहब ने क्या कहा है? पुनर्जन्म के संबंध में साहब का क्या दृष्टिकोण है? ये आप देखना चाहें तो बुक स्टॉल में पुस्तक है कबीर बीजक के रत्न, बहुत जल्दी ये प्रकाशित हुई, वो देखें। मैं कह रहा था कि कबीर साहब के ज़माने में हरि शब्द का प्रचलन था, और इसको और विस्तार से देखना चाहें तो देखें पूज्य गुरुदेव जी की पुस्तक व्याख्या, बीजक की व्याख्या दो दो खंडों में है। साहब ने गुरुदेव जी ने इसमें विस्तार से वर्णन किया है। तो कबीर साहब हरि और शब्द का प्रयोग करते हैं, यहाँ उनका अर्थ है सकारात्मक ढंग से। हरि छोड़ी जीरा कतहु न जाती, हरि को छोड़ करके कहीं मत जाओ, वो हरि कौन?
वो हरि है सदगुरु और संत। हम इसको ऐसा समझ सकते हैं, एक बाहर का हरि और एक भीतर का हरि, निर्गुण हरि और सगुन हरि। सगुन हरि जिसकी उपासना करके हम गति मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं, वो सगुन हरि कौन है? संत और गुरु। हरि का अर्थ क्या होता है? हरति हरिया, जो हरण करता हो वह हरि है। जो हमारे अज्ञान को, हमारी पीड़ा को, हमारे दुख को हरण कर ले, वे संत और गुरु ही हरि हैं। और उनकी शरण में लग कर ही, उनके बताए रास्ते पर चल करके हम दुखों से छुटकारा पा सकते हैं और मुक्ति गति प्राप्त कर सकते हैं। तो बाहर सका सगुन हरि, साकार हरि, संत और गुरु, निर्गुण हरि, निराकार हरि अंदर, भीतर बैठा हुआ आत्मा। बाएं दहिने तजु विकारा निज के हरिपद गहिया, साहब कहते हैं। बाएं और दहिने सब तरह से विकारों को छोड़ दो और निज के हरिपद, हरि अपना निज का है, अपना अपना आत्मा ही है, ऐसा पकड़कर उसको ही ग्रहण करो। हरि छोड़ी जीरा कत न जाती। ऐ लोगों, हरि को छोड़ करके, संत और गुरु को छोड़कर, अपनी आत्मा को, अपनी चेतना को छोड़ करके कहीं मत जाओ। बाहर जहां भी जाओगे वहां भटकाओ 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 है। जहां जाओ तहां हो हो पतंगा, अब जनि जरो समुझ विष संगा। यदि गुरु की शरण छोड़ दिए, संत की शरण छोड़ दिए, आत्मबोध छोड़ दिए, तो जहां भी जाओगे उसी प्रकार तुम्हारा पतन हो जाएगा, तुम्हारा विनाश हो जाएगा, जैसे पतंगा दीप शिखा में जल करके विनष्ट हो जाता है। पतंगा दीप शिखा में मोह करके उसमें चिपकना चाहता है और झुलस करके मर जाता है। ऐसे ही संत गुरुजनों का आधार छोड़ दिए और आत्मबोध छोड़ दिए तो जहां जाओगे वहां कल्पना और भ्रांति की आग में, विषयाशक्ति की आग में जल करके पतंगे के समान नष्ट हो जाओगे। इसलिए अब जन जरहु समुझ विष संगा, अब सारे विषय विकारों को आग के समान समझ करके उसमें चिपको मत, समझो उसकी क्षणभंगुरता को, उसकी दुखरूपता को, उसकी आपात रमणीयता को, उसकी वास्तविकता को समझो। अनादिकाल से जलते जलते आए हैं, अभी भी जल रहे हो, कब तक जलते रहेंगे? अब तो समझें क्या मिला, क्या पाया। यदि समझते नहीं हैं बस बाहरी चमक दमक में भूल गए तो पतिंगे के समान जल जाना होगा। पतिंगा केवल दीप ज्योति को देखता है, उसके रूप को देखता है, उसकी आग को नहीं देखता, उसकी आग को नहीं समझता है, इसलिए उसमें चिपकना चाहता है और जितना चिपकता है उतना झुलस झुलस करके वो मर जाता है। ऐसे हम लोग भी, पतिंगा तो मूढ़ है, उसके पास विवेक नहीं है, बुद्धि नहीं है, विचार नहीं है। आदमी के पास तो बुद्धि है, विवेक है, विचार है, सोचने समझने की शक्ति है, क्या गलत है, क्या सही है, क्या हानिकारी है, क्या लाभकारी है, ये तो समझता है आदमी। और ऐसे विवेक शक्ति होते हुए भी, समझ शक्ति के मालिक होते हुए भी न समझ पाए तो इससे बड़ा दुर्भाग्य और क्या होगा। साहब कहते हैं, यदि गुरु की शरण छोड़ दिए, आत्मबोध की शरण छोड़ दिए, तो बाहर केवल वासना है और कल्पना है, अज्ञान और कल्पना है। उसमें तुम झुलस झुलस करके मर जाओगे, कहीं शांति नहीं मिलेगी, कहीं स्थिरता नहीं मिलेगी। इसलिए रुको, ठहरो और ठहर करके गुरु की शरण में जाकर आत्मबोध प्राप्त करो, आत्मा राम की सही पहचान करो और पहचान करके उसी आत्मा राम में मन को लगा उसका चिंतन करो। उसके साहब ने शुरू में कहा था कि अब कहो राम नाम अविनाशी, राम अविनाशी राम का नाम, आत्मचिंतन, अपने स्वरूप के अजर अमर जो कल्याण स्वरूप है, शुद्ध बुद्ध है, उसका चिंतन। बाहर विष, अंदर अमृत, वो क्या है? हमारी चेतना, आपकी चेतना। उसको छोड़कर जहां तक पसारा है सब जहर के समान है। जितना उसको चाखेंगे उतने मतवाला बनते जाएंगे, पागल बनते जाएंगे और रोगी बनते जाएंगे, दुर्बल बनते चले जाएंगे, दुखों में तड़पना पड़ेगा। इसलिए मुड़े अब भीतर आए, भटकते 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 भटकते, बाहर दौड़ते दौड़ते कहीं स्थिरता नहीं मिली। कब तक दौड़ेंगे? अब तो रुके, रुक करके सोचे, देखें, जिस चीज को खोजना चाह रहे हैं, जिसको पाना चाह रहे हैं, जिस परम तत्व को, जिस मोक्ष को, जिस कल्याण को, जिस ब्रह्म को, जिस परमात्मा को, जिस खुदा गाड को, वह आपका अपना आत्मा है, आपका अपना स्वरूप है। उसी को साहब ने यहाँ कहा है राम। उस अविनाशी राम का नाम चिंत आत्मचिंतन करो और आत्मचिंतन करके सारी विषयाशक्ति कल्पना का त्याग कर दो, बस जलने से छुटकारा मिल जाएगा बस।